हेलो फ्रेंट्स एंड वेलकम बाइटुडेट टॉपिक इस मेजर डॉमेन अफ द और पिर्थ्वी के परमुख परिमंडल एंसी इस चैप्टर में हम देखेंगे कि पिर्थ्वी कौन-कौन से परिमंडल है और इस वीडियो लेक्चर की खास बात यह है इसमें हमने अच्छे नोट्स भी प्रवाइड किये हैं वीडियो में जो आप देख सकते हैं अच्छे एक्स्प्लानेशन के साथ और नोट्स भी अच्छे हैं तो आए हम इस चैप्टर को पढ़ते हैं और इसमें देखते हैं क्या क्या टॉपिक है वन बाइवन वाट इस अमेजर डॉमेन अफ the Earth there are 3 major domain of the Earth 1st is Lithosphere that is called Bhuv Mandele 2nd is Atmosphere that is called Biomandel 3rd is Hydrosphere and Finally is Biosphere जीव मंडल तो बायो इसपर दिन नथिंग बड़ा कंबीने सना अप ऑल ठीड देख सकते हैं यह कमन एडिया है जो थीन मंडल से बरना हुआ है आई यह हम उन बाइवन एक एक करके स्थरी करते हैं अटमस्पेर में क्या पढ़ते हैं है तो मेजर डॉमें इन तरह के होते हैं जो मैंने ओर दिदे बता दिया रूप पर लिदैंट पोर्टन ऑप आफ एक लीजिश वी जो ऍस तो In the Greek language, litho means stone Second, atmosphere The gaseous layer that surroundings the earth is atmosphere where oxygen, nitrogen, carbon dioxide and other gases are found In the Greek language yet atom means vapor and what about Hydrosphere Water covers a very big area of the earth's surface that this area is called the hydrosphere and final is biosphere the biosphere is the narrow zone where we found land water and air together which contains all form of the life. मैं नहीं बताया था कि biosphere क्या है? एक combination of all above three so one by one we'll see फ़र मम देखते हैं लिफोस्फेर के बारे में लिफोस्पर बार्ट में अजना प्रेस्टेंट में क्या है? यह सॉलिट जो आप ब्रेस्टेंट के लिफने है? लिफोस्पर में अब इसको हम अधिस का है? हमेजर में बिदिफिजैन का है। मिडिपारी इप जो है इसको हम दो भाग में बाठते हैं जो लेंड मास होता है उसको और जो वाटर बड़ी होता है उसको अब आये देखते हैं कि इसमें क्या है लिफ्वेस्पेर्स में जो मांटेन का हाइच्टी क्या है मांट एबरेश्ट है जिसका हाइट क्या है एक थाउजन एटहंड फोटी एट मेंटर से एंड ग्रेटेस्ट डेफ्थ है जो वाटर है कितना है 11,022 मीटर एट मारीन ट्रेंच इन पैसिफिक और से पैसिटिक और सबसेंट जो है वह कितना है लेवेन थाउजन तॉन तॉन प पार्ट एंगेंट और वह इस को किसमें पढ़ते हैं लिफ अस्पेर में पारते हैं है वाई हम वन बाई वन करके चांटिनेंस के बारे में स्ट्टी करते हैं डिर आज सेवन कंटीनेंट्स एसिया इरोब अपरिका नौर्थ अमेरिका साउथ अमेरिका अस्टेलिया एंड देखिए इस मैप में भी अब देख सकते हैं अलग अलग डिखन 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 कलर सोच डिफेंट कंटीनेंस यह अस्टेलिया हो गया यह रेट कलर एसिया मरून करल इरोब अपरिका साउथ अमिर्का नौर्थ अमिर्का एंड अन्टार्क्रिका अब अब लिखन में अईसीय के बाड़े में बाले देखते हैं क्या है अपरक्रिक तोपिक पासे यह एक्षा करती है और कंबाइंड लेंट वह ए यह कॉल्द को ऑद ये अश्या यह औरफ हो गया और यह ऐसेया है कि स्पाइन लाइंड मासको आज अब क्या सक रखते हैं यह यह रूप हो गया और यह वाटर वाड़ी है और यह एस यह हो गया और एस या और यह रोप के लेंड मास कोंग क्या बोलते हैं युदे अभी बोलते हैं कि फोड़ कंटिनेंटी जब फिरका अफिरका क्या है से कंटिनेंट है और इसकी खास बात यह है कि इससे मैंने बताया था कि जो इंपोर्टेंट पार्लेल से इसे एक्वेटर हो गया जीरो डिग्री ले लाटीचूट और यह क्या होगा ट्रफिक आप देख सकते हैं कि तीन पार्लेल्स इससे पास करते हैं ट्रफिक आप केंसर एंट्रोफिक अप्टिक और एक जो एक लाइज क्लाइब के लिए जो फिर यह पाइजा याज और का में पाई जाता है अपया जाता था वर्ट्रोफ लॉइंड लॉंगएस रिभर नीव फ्रूज थुड के तो सबसे लंपित इभर है नील और मैंने पाहले भी बताया कि ट्रॉपिक आप कैंसर ट्रॉपिक आप कैप्रिकॉन एडिक्वेटर और त्री लाइन पासे थ्रू अफ्रीका और देखिए एक और इंपोर्टेंट पॉइंट प्राइम मेरीडियन यह से पास करती है यह यह अफ्रिका के त्युक्त आप करेंगे लिए दिए सब्वार्ट पॉज्भ आइगा नवों एक चीने अर्फ नौर्थ अमेरिका और यह जो नौर्थ अमेरिका और शाओ्स अमेरिका जो है यह दूसरे से को लेंड इस स्मॉल लेंड से स्परेट हुआ है इसको मीठ बोलत पनामा अस्तल संधी होता है जो दोनों पंटिनेंट को आपस में जोड़ता है और साउथ अमेरिका के क्या है कि इस्तमस क्या है इसको क्या बोलते हैं इंदी में अस्तल संधी बोलते हैं को एक तो एक इस्तमस और लेंड बिदे नेरो बाडी ऑफ लेंड बिट्वें तो बाड़ी ऑफ वाटर संधी तक यह इसको क्या बोलते हैं इसको जल शन नहीं बोलते हैं वाटेज स्ट्रेट इस नेरो बोड़ी ऑफ वाटर विट्में टू बोड़ी ऑफ लेंड देखिए मैंने इसमस का एक्जामपल दिया था यह नॉर्थ अमिर्का और यह साथ अमिर्का को जोड़ती है और स्टेट क्या है मैंने बताया था इस्टेट जो है दो वाटर बोड़ी को जोड़ता है यह से इंडिया है स्टेट जोड़ता है और एक और है इसका हम आप एक और ग्यामपल देख सकते हैं स्टेट ऑफ मालाका साउस चाइना सी और इंडिया नोसिन को जोड़ता है तो यह हुए स्टेट के बारे में इसको जलसंधी भी बोलते हैं कि देखिए अब इसमें कुछ देखिए वाट इस पैंसला पैंसला क्या है अर्पिलोज जो क्या है इसको दीप समों भी बोलते हैं दिप समों क्या है चेन आफ आइलेंड से यह इसको हम दीप समों करते हैं प्रिनुंसला क्या है और बोडिज अप्लैंड वाटर ऑं फिरी साइड देखिए यह यह है जो यह हम इसमें देखते हैं यह जो अर्थ का पूर्षान है यह तीन भागों से जल से गिरा हुआ है इसको प्रिंसला परते हैं देखिए यह पु प्रायदीप यह पेन नुसला बोलते हैं आक वाटीज गल्फ अर बोडीज अप वाटर सादे दिए साइड जो लेंड मास्त अगर तीन तरह से लैंड से गिरा उसको क्या बोलते हैं गल्फ बोलते हैं और वो कुछ हमारे वर्ड में बाटरे हैं सब जो से कंट्री देख सकते हैं यह सब जो है जो तीन तरह से गिरा वह उसके बाद और लिए हो गया कतर हो गया यह सब मुझा है कि गल्प कंट्री वात सी अंदर कंट्टिनेंट थे burg Agency देख सकते हैं कि अखनलें यह और वह तरह से जल से घरा हुआ है इसको इसलिए हम को था आइलेंड कंट्टी नहीं लिएते हुआ कि ऐसे की एक हे वाफच मैंहेट में और अंक्राइब कॉंपियट के पास का एन्टार्टिका बोलते हैं ऑप है है इंडिया एज डिसरोट चेंटर्व डेज दिज आर नेम एज मैटरि ऑन दक्षिन गंगोतरी यहां इस कंप इस आप देख सकते हैं यहां पर दिखाया गया है आप देख सकते हैं अच्छे से सब्सक्राइबर है इस में ल ungef abstathers अब देख रहे हैं देख सब बर्याबर इस मैं इसका है सबसे ज्यादा है इसलिए एक नमबर पर उसके बाद किसमें दिख रहा है और सबसे कम किसमें दिख रहा है अस्ट्रेलिया में कितना है सबसे चोटा कौन सा है और सबसे बड़ा है कौन सा है और दो नमबर पर कौन सा है अफ्रिका है कि यह साइज बाइज एक्स्प्लाइशन अब आल कंटिनेंट्स आप आप इसमें भी देख सकते हैं लाड़्य चौश स्माल इट बाई लैंड एडिया देखिए एक नमबर पर कौन सा है और इसका कितना है लेंड एडिया है देखिए इसमारे वीडियो लेक्चर में एक खास क्योंकि जो टाइमिंग है वो ज्यादा है बट इसकी खासियत है इसमें नोट को नोट कीजिए और इसको याद रखिए क्योंकि कुछे जाते हैं इसी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट से इसमें देखिए लेंड एरिया के अकॉर्डिंग सजाया गया है एक नमबर पर क अस्टेलिया है अब अब आते हम हाइड्र एस्पेर अधिस कॉल द बूब बने बताया था था फो बूब प्लेंट को का थे क्योंकि इसमें तूथर्ड वाटर होता है और अग्यों सब्सक्राइब अजर रुनिंग वाटर इन रिवर्स एन लेक्स आइस इन ग्लेसियर यह आते हैं इसके अंडर अब मोट दन नांटीस सेवन पोर्सेंट ऑट वाटर इस पाए जाता है आपको समुद्र में अग्यों बदेखते हैं अब देखिए कौन कौन से मेजर और और अठीक यह मेजर फाइब से इसको महाँ सागर बोलते हैं सबसे बड़ा है देख सकते हैं आप मैप में भी यह सब्सक्राइब सब्सक्राइब करने सिट्रेट इसको स्टेलिया हो यह यह रहा चैनल अैटलंटिक लाटिस अटलैटीक सेके लाटेशक नवर्ड यह अगतलांटिक लीए इसका यह देखсьजिए यह यह अरी क्या है यह इसका जैप अलमोस्ट इस की तरह को का इस तरह बना हुआ है यह ऐख ता लान्ठिक वाया अप उसे इस जंब आशेली आश्रेयल अफ्रेट आपरीक आख साथ नॉसी आथन उसी अर्थ आथ इसे जंड नॉसी इंसिक नटीनिनट उप अंटरक्टिका एंट इंके नौ्टफ वर्थ टू सीथ इसव्थ लीडी को सिंड आथिक सिंड्स आथिक स्कूल सिंड नॉस थेड और यह जो अब करता है जल संदी इस जो बोलते हैं यहां पर क्या है यह नाम बेरिग स्टेट है यह देख सकते हैं आप मैप में अब आते हम इत्मोस्पेर के बारे में और इसको कितने लियर में करते हैं जो है इसको कि देख सकते हैं आप यह जो लियर है इसको माय मंदल बोलते हैं 16-100 km तक इस प्रेड हैं इसमें देख सकते हैं हिंदी में या बोलते हैं आयन मंदल मध्य मंदल समता मंदल एंचो मंदल इसर दमेडर के लियर सब डाइटमोस्पेर अनोड़ एकड़ा पल्ड एक्टोरियो रिप्रियों शन्यूर्ट अडर प्रेसान्टे इसरे प्रेंट अंट्टेशन के इससे पहला हुआ है अब एक्मस्पेर में क्या एक्मस्पेर में जो एर है उसमें से 78 परसेंट इस नाइट्रोजन है एंड सेकेंड 21 परसेंट अक्सीजन है और अब आप इसमें देख सकते हैं कि टोटल जो एक्मस्पेर के कि एयर है वह किसमें है 92 परसेंट नाइट्रोजन 21 परसेंट अक्सीजन अजेस्टा अब गैसे और अक्सीजन जो अबरे दिंग के लिए बहुत इंपर्टेंट है और लिभ गोडिये रोगदी नाइट्रोजन का यह या अप्लिकेशन का है करवंडाइट प्रजेंट इन माइ को गरी की लिए बहुत ही एकका है तो यह एकत्राइछ देक्तियर केसि रिगाड़िंद आप으니까 अपने अपने इंभार्मेंट की शुरक्षा करने बहुत जरूरी है अगर मालीज अगर ज्यादा पेर कटिंग करते हैं तो इसका नुक्सान हो जाता है इसलिए हमें सब चीज को बैलेंस करके रखना है कि तो आई एक हम सम्दीद क्या क्या पढ़ा हमने इसमें हमने मेजर डोमेन अपस अर्थ पढ़ा है अर्थ के परिवंदल के बारें पढ़ा अर्थ के इतने कि बाइड करते हैं इसको कैसे रिद्णियर क्या हुआ है एकमोस्पेड है उसके बाद में पढ़ा हमने इस्तमस क्या है इसका explain किया देख सकते हैं यह स्टेट क्या है दो activating और यह नज़िए जोड़ता है और प्रेंस लागे में पड़ा कि पूद आ उसके वह नहीं स्टेट अफ मलाका के वारे मताइब क्या है और वाटर वीटी को जोड़ता है तो यह हमारा वीडियो आज कर रहा जरक्वी डांट वाप आपको अच्छा लगा है तो इसको लाइक कीजिए इस वीडियो को और सेर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट्स दीजिए ताके हम आगे और अच्छा वीडियो बना सके थाइंक्यू एंड है नाइस टाइम